हेलो एवरीवन, मेरा नाम निधि है। अगर आप us visa इंटरव्यू देने जाने वाले हैं तो उसके लिए आपको ज़रूरत होगी कुछ डॉक्यूमेंट्स की जो वहाँ पर चेक होंगे, वेरीफाई होंगे। अब ये डॉक्यूमेंट्स क्या हैं, चलिए बात करते हैं। अब पहली चीज़ तो जब आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे तो उसके पहले दिन आपका बायोमेट्रिक होगा और इन दोनों ही बायोमेट्रिक के लिए भी, इंटरव्यू के लिए भी आपको डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने होंगे। डॉक्यूमेंट्स में सबसे पहले आ जाता है आपका पासपोर्ट जो आपको लेकर जाना है। इसके बाद आता है आपका फॉर्म डी एस वन सिक्सटी का कंफर्मेशन। आपको फॉर्म डी एस वन सिक्सटी नहीं ले जाना है, आपको सिर्फ उसका जो कंफर्मेशन पेज है, कंफर्मेशन रिसीप्ट है, वो लेकर जाना है। अब अगर आपने अपना form D S one sixty update किया है तो फिर आप क्या करेंगे, ये है अपडेटेड फॉर्म और जो पुराना फॉर्म था जिसमें आपने चेंजेस किए हैं आप उसका भी प्रिंट इस तरह से लेकर जाएंगे। फॉर्म नहीं लेकर जाएंगे, जो रिसीप्ट है, कंफर्मेशन रिसीप्ट है फॉर्म डी एस वन सिक्सटी की पुरानी वाली, वो आप इस तरह से लेकर जाएंगे और ये है नया वाला। तो बायोमेट्रिक वाले दिन आप जब जाएंगे तो आपको ये बताना है कि आपने अपना form D S one sixty update किया है, चेंज किया है, तो वहाँ पर वो लोग तुरंत से ही इसको अपडेट कर लेंगे, जो नया वाला फॉर्म है उसको अपडेट कर लेते हैं। तो ये दोनों प्रिंट आपको लेकर जाना है, दोनों का कंफर्मेशन पेज आपको लेकर जाना है। इसके अलावा मेन चीज़ और आ जाती है, एक है आपका अपॉइंटमेंट कंफर्मेशन। तो इसके आपको करीब तीन से चार पेजेस का ये आपका कंफर्मेशन होता है। इसमें आपके पूरे डिटेल्स मेंशन्ड होते हैं और अगर आपके साथ कोई फैमिली मेम्बर भी ट्रैवल कर रहा है तो उनके भी डिटेल्स यहाँ पर इस तरह से मेंशन होंगे। तो ये कुछ तीन से चार पेजेस का आपका अपॉइंटमेंट कंफर्मेशन होता है, तो इसका भी प्रिंट आपको लेकर जाना है, ये भी चीज़ वहाँ पर चेक होती है। बायोमेट्रिक वाले दिन ये जो आपका D S one sixty confirmation है, तो ये जो आपके डिटेल्स है ना, ये आपके पासपोर्ट के साथ मैच किए जाते हैं। तो ये ध्यान रखना है कि कुछ भी मिसमैच नहीं होना चाहिए। जो डिटेल्स आपके पासपोर्ट में है वही डिटेल्स आपके इस फॉर्म डी एस वन सिक्सटी में भी प्रिंटेड होने चाहिए। तो यही चीज़ वहाँ सबसे पहले वेरीफाई होती है। तो ये तो हो गए आपके मेन तीन documents, passport, confirmation receipt D S one sixty की, और तीसरा हो गया आपका अपॉइंटमेंट कंफर्मेशन लेटर। तो वो आप कहाँ से लेंगे, जो आपका us visa स्केड्यूलिंग वाला पोर्टल है वहाँ पर आप जाएंगे और सेकेंड ऑप्शन है अपॉइंटमेंट कंफर्मेशन का, वो आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपका जो अपॉइंटमेंट कंफर्मेशन है इसका भी आपको प्रिंट लेकर जाना है, तो इसका भी आप प्रिंट ले लीजिए। सारे डिटेल्स आपके यहाँ पर गिवन रहेंगे। तो फीस वगैरह का भी डिटेल है यहाँ पर, बट फिर भी मैं कहूँगी कि अगर आप ले पाएँ तो बेटर होगा। कुछ एक प्रिंट्स एक्स्ट्रा यदि आप ले सकते हैं तो अच्छा रहता है। जैसे कि जो आपका फ़ीस का रिसीप्ट होता है, जब आप अपॉइंटमेंट बुक करते हैं ना, उस टाइम आप फ़ीस फिल करते हैं तो वो जो प्रिंट होता है फ़ीस सबमिशन का, वो प्रिंट भी आप साथ में लेकर जाएं तो वो बेटर होगा फॉर सेफर साइड। तो वो भी आप यहाँ से प्रिंट करा कर लेकर जाएंगे। तो ये तो हो गए आपके मेन डॉक्यूमेंट्स। अब इसके बाद आ जाते हैं फंड्स जो आपको शो करने होते हैं। तो यहाँ पर दो सिनेरियो हैं, एक है जॉब वाली कैटेगरी और दूसरी है विदाउट जॉब। तो जो लेडीज़ वहाँ पर जा रही हैं वो क्या कर सकती हैं, अपने हस्बैंड के लास्ट थ्री मंथ के बैंक स्टेटमेंट वहाँ पर शो कर सकती हैं, या फिर कोई उनके पास इन्वेस्टमेंट्स हैं, ऐसे जॉइंट इन्वेस्टमेंट्स हैं तो और भी अच्छा है। अदरवाइज़ जो हस्बैंड के इन्वेस्टमेंट्स हैं या फंड्स हैं, एफ डीज़ वगैरह हो गई, तो वो सारी चीज़ें वो वहाँ पर शो कर सकती हैं। और दूसरा आ जाता है जॉब वाली कैटेगरी। तो अगर आप जॉब में हैं तो आपको क्या-क्या दिखाना होगा, तो सबसे पहली चीज़ आपको दिखानी होगी लास्ट तीन महीने का आपका बैंक स्टेटमेंट। इसके बाद आ जाता है आपका I T R form, last तीन सालों का I T R. ना सिर्फ us visa के लिए बल्कि आप किसी भी वीज़ा के लिए अप्लाई करेंगे तो कम से कम लास्ट तीन साल का I T R वहाँ पर मांगा जाता है, तो वो भी आप लेकर जाएं। इसके बाद आ जाती हैं आपके इन्वेस्टमेंट्स, तो हो गए आपकी एफ डीज़ हो गई, म्यूचुअल फंड्स हो गए, या इसके अलावा और भी आपके कोई इन्वेस्टमेंट्स हैं तो आप वो भी यहाँ पर शो कर सकते हैं। तो इस तरह के सारे ये फंड्स के जो भी प्रूफ हैं उनके प्रिंट आउट आप वहाँ पर ले जा सकते हैं। इसके अलावा एक और चीज़ आप कर सकते हैं, टूरिस्ट वीज़ा के लिए आप एक इनविटेशन लेटर ले जा सकते हैं। इनविटेशन लेटर कुछ नहीं होता है, एक मेल होता है। अगर आपका कोई फैमिली मेम्बर वहाँ पर रह रहा है यूएस में तो आप उनसे एक इनविटेशन लेटर रिक्वेस्ट कर सकते हैं और वो भी यहाँ पर आप ले जा सकते हैं। तो वो आपको मेल पर एक इनविटेशन लेटर सेंड करेंगे जिसमें आपका नाम होगा, आपका पासपोर्ट नंबर होगा, एड्रेस होगा और जो आपको इनवाइट कर रहा है वहाँ पर, अगर आपका कोई फैमिली मेम्बर है जो आपको वहाँ पर इनवाइट कर रहा है तो वो उनका जो एड्रेस होगा, वो किस जगह पर रहते हैं, वो डिटेल वहाँ पर होगा और वो बुला रहे हैं आपको, ये चीज़ उसमें मेंशन्ड होगी और आप उनके ही घर पर वहाँ पर स्टे करेंगे। तो इस तरह का आप एक इनविटेशन लेटर ले जा सकते हैं। और कोशिश करें अगर वो अपने कंपनी का जो ईमेल आईडी होता है उससे आपको मेल भेजें तो ज़्यादा बेटर होगा। तो उसमें क्या होगा, ये पता चल जाएगा कि वो वहाँ पर ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं। अच्छा, एक और चीज़, बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि क्या हमें पहले से टिकट्स बुक करने होते हैं इंटरव्यू के पहले? तो बिल्कुल भी नहीं करना है आपको, क्योंकि अगर आपका वीज़ा अप्रूव होता है तो तो ठीक है, नहीं होता है तो वो पूरा पैसा आपका वेस्ट जाता है। कई बार रिफंडेबल भी होता है बट उसमें भी आपका लॉस हो जाता है पैसे का। और दूसरी चीज़, वहाँ पर कोई भी आपसे नहीं पूछता है कि आपके टिकट्स हैं या नहीं हैं, क्योंकि जो भी डेट्स आप फॉर्म डी एस वन सिक्सटी में भर रहे हैं वो टेंटेटिव डेट्स हैं।
जो वेरी कर सकती हैं, फ्लेक्सिबल डेट्स होती हैं। तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि आप जो टिकट्स हैं पहले से बुक कराएं और उनका प्रिंट वगैरह लेकर जाएं, ये कोई नहीं वहाँ पर देखने वाला है। लेकिन आपको कोशिश करनी है मेन डॉक्यूमेंट्स बस लेकर जाइए, बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएंगे आपको भी कन्फ्यूजन होगा वहाँ पर। और जब आप शफल करेंगे पेजेस वगैरह तो उसमें भी आप ना नर्वस हो जाते हैं, सामने वाला वही चीज़ें आपकी चेक करता है कि आप कितने कॉन्फिडेंस के साथ चीज़ें बोल रहे हैं, अपने पेजेस कैसे देख रहे हैं, जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं उन्हें कैसे हैंडल कर रहे हैं। तो जितने ज़्यादा आप डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएंगे उतना ज़्यादा कन्फ्यूजन होगा, नर्वसनेस होगी और वो आपके इंटरव्यू प्रोसेस के लिए बहुत अच्छा नहीं होगा। तो जो रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं बस वही लेकर जाइए। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।